Hello everyone, welcome to our YouTube channel APC Academy. तो आज हम डिस्कस करेंगे ईच और एवरी के बारे में। तो ईच और एवरी एक ऐसा कंसेप्ट है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, और कंफ्यूज इसलिए क्योंकि इन दोनों का मीनिंग बिल्कुल सेम है। और अगर बात की जाए ईच और एवरी की, तो ये ऐसा कंसेप्ट है जो हर एक एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी की कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए आज हम ईच और एवरी को डिस्कस करेंगे। तो अगर हम बात करें ईच और एवरी के डिफरेंस की, तो सबसे पहले बात की जाए ईच की, तो ईच का यूज़ किया जाता है जब भी बात की जाए टू और मोर आइटम्स की। It means to और मोर देन टू के लिए यूज़ किया जाता है ईच का। For example, I have a book in every hand. यहाँ पर हमारे पास ये सेंटेंस हो जाएगा बिल्कुल ही गलत, क्योंकि हैंड तो सिर्फ दो होते हैं। तो दो के लिए एवरी का यूज़ नहीं किया जाता है, दो के लिए हमेशा यूज़ किया जाता है ईच का। जैसे कि हमारे पास दिया गया है I have a book in each hand, तो ये सेंटेंस हमारे पास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर दूसरी तरफ हम बात करें एवरी की, तो एवरी का यूज़ किया जाता है थ्री और मोर आइटम्स को बताने के लिए, मतलब थ्री और मोर देन थ्री के लिए यूज़ किया जाता है एवरी का। For example, she wore a ring on every finger. तो मोर देन थ्री की बात हो रही है, तो मोर देन थ्री के लिए हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा एवरी। नेक्स्ट डिफरेंस हमारे पास रहेगा कि ईच का यूज़ किया जाता है इंडिविजुअलिटी को बताने के लिए या फिर सेपरेटनेस को बताने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अ, हमारे पास दिया गया है ये सर्कल, तो यहाँ पर ईच का यूज़ किया जाता है जब हम इन सभी की बात करेंगे, मतलब पर्टिकुलर वन वन की बात की जाए तो ईच का यूज़ किया जाता है। For example, each child received a present, तो यहाँ पर हर एक चाइल्ड की बात की जा रही है। वैसे ही हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है each employee received an invitation, तो यहाँ पर ईच का यूज़ किया गया है हर एक एम्प्लॉय को बताने के लिए। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए एवरी की, तो एवरी के केस में हमारे पास रहेगा जो इंक्लूसिविटी या फिर टोटलिटी को बताता है। तो इंक्लूसिविटी, इंक्लूसिविटी और टोटलिटी को बताने के लिए एवरी का यूज़ किया जाता है। For example, every child received a present, तो यहाँ पर हमारे पास पूरे ग्रुप की बात की जा रही है। जैसे कि ईच में हम, अ, पर्टिकुलर एक एक पर्सन की बात करते हैं, एवरी में पूरे ग्रुप की बात की जाती है। जैसे कि every child received a present. वहीं दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास हो जाएगा every employee received a free copy, तो यहाँ पर भी पूरे ग्रुप की बात की जा रही है। देखा जाए तो यहाँ पर चाइल्ड के साथ ईच और एवरी दोनों ही बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन इनका मीनिंग चेंज हो जाएगा। ईच चाइल्ड का मतलब है कि हम हर एक इंडिविजुअल को बोल रहे हैं, और एवरी चाइल्ड का मतलब है यहाँ पर हम पूरे ग्रुप की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट डिफरेंस हो जाएगा कि ईच का यूज़ किया जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ। अब अगर बात की जाए एब्स्ट्रैक्ट नाउन की कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता क्या है, तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आता है जैसे कि हमारे पास हो जाएगा एंगर। एंगर एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, या फिर सिंपली अगर हम बोलें, अ, ऐसी चीज़ें जिन्हें हम देख नहीं सकते या टच नहीं कर सकते, वो सभी के सभी एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आती हैं। एंगर हो गया, वैसे ही लव आ गया, हेट, फियर, नॉलेज हो गया या फिर इंफॉर्मेशन हो गया, ये सभी के सभी आपके पास एग्जाम्पल्स हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन का। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ यूज़ किया जाता है ईच का। For example, I have each reason to be happy. तो अगर बात की जाए यहाँ पर रीज़न की, तो रीज़न है हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट नाउन, क्योंकि रीज़न को हम देख भी नहीं सकते। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ यूज़ किया गया है यहाँ पर ईच का, तो ये हमारे पास हो जाएगा बिल्कुल ही इनकरेक्ट। वहीं अगर हम सेकंड सेंटेंस की बात करें, ईच वीकनेस इज नोटिस्ड, तो ये भी हमारे पास इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि वीकनेस है एब्स्ट्रैक्ट नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ ईच का यूज़ नहीं किया जाता। वहीं अगर दूसरी तरफ बात की जाए एवरी की, तो एवरी का यूज़ किया जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ। For example, I have every reason to be happy. तो यहाँ पर भी वही सेंटेंस था और यहाँ भी वही सेंटेंस है, बट डिफरेंस ये रहेगा कि रीज़न है हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसके साथ ईच का यूज़ नहीं किया जाता है बल्कि एवरी का यूज़ किया जाएगा। वहीं नेक्स्ट एग्जाम्पल है एवरी वीकनेस इज नोटिस्ड। यहाँ पर भी हमारे पास वीकनेस है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ एवरी करेक्ट आंसर होगा, ना कि ईच। नेक्स्ट डिफरेंस की अगर हम बात करें तो ईच का यूज़ किया जाता है विद और without noun. It means each जो है हमारे पास प्रोनाउन की तरह भी काम करता है और एडजेक्टिव की तरह भी काम करता है। अब इसके लिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि प्रोनाउन होता क्या है और एडजेक्टिव क्या होता है। तो अगर बात की जाए प्रोनाउन की, तो प्रोनाउन होता है जो कि नाउन को रिप्लेस करके यूज़ किया जाता है। वहीं अगर बात की जाए एडजेक्टिव की, तो एडजेक्टिव होता है जो कि नाउन और प्रोनाउन को क्वालिफाई करने का काम करता है। It means यही ईच हमारे पास प्रोनाउन कब होगा, जब इसके बाद नाउन नहीं दिया गया होगा, क्योंकि हमने कहा प्रोनाउन जो है नाउन को रिप्लेस करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो जब वहाँ पर नाउन नहीं होगा तभी आप इसे प्रोनाउन बोलेंगे। और इसी ईच को एडजेक्टिव कब बोला जाएगा, जब इसके आसपास कोई नाउन या कोई ना कोई प्रोनाउन दिया गया होगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे कि each of my students is working very hard. Given sentence में हमारे पास जो ईच है वो काम कर रहा है प्रोनाउन की तरह। अब प्रोनाउन की तरह कैसे, क्योंकि ईच के बाद दिया गया है ऑफ, तो जब भी ईच के बाद ऑफ दिया गया होगा तो वो एग्जाम्पल होगा प्रोनाउन का। वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें नेक्स्ट सेंटेंस की, each student is working very hard, यहाँ पर जो ये ईच है वो आपके पास एग्जाम्पल हो जाएगा एडजेक्टिव का। क्यों? क्योंकि जैसे कि अभी अभी हमने डिस्कस किया कि एडजेक्टिव होता है जो नाउन और प्रोनाउन को क्वालिफाई करने का काम करता है। तो जब भी ईच के बाद कोई ना कोई नाउन दिया गया होगा तो वो एग्जाम्पल होगा एडजेक्टिव का। तो यहाँ वाला ईच जो है वो एडजेक्टिव का एग्जाम्पल होगा। वहीं अगर दूसरी तरफ हम बात करें एवरी की, तो एवरी का यूज़ किया जाता है विद नाउन, या फिर हम कहें एवरी का यूज़ सिर्फ और सिर्फ एडजेक्टिव की तरह किया जाता है, ना कि प्रोनाउन की तरह। For example, every student is very talented. तो यहाँ स्टूडेंट दिया गया है आपके पास, स्टूडेंट एक नाउन है, तो जब ये नाउन है तो एवरी हो जाएगा हमारे पास एडजेक्टिव। तो ध्यान रखिएगा कि एवरी का यूज़ कभी भी प्रोनाउन की तरह नहीं किया जाता है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास सेंटेंस में दिया गया है is. Most of the students confuse होते हैं क्योंकि यहाँ स्टूडेंट्स दिया गया है, उस अकॉर्डिंग वो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं, but according to the rule each, every, either और नीदर, इन सभी के साथ हमेशा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है। जैसे कि आपके पास इन सभी सेंटेंसेस में दिया गया है, each of my students is working very hard, each student is working very hard. Next हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं जहाँ से आपकी कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगी। फर्स्ट है हमारे पास each student is preparing for their exam. तो अगर हम बात करें इस सेंटेंस की, यहाँ पर हमारे पास ये जो ईच दिया गया है ये एग्जाम्पल है एडजेक्टिव का। एडजेक्टिव क्यों? क्योंकि यहाँ दिया गया है आपके पास नाउन, नाउन से पहले एडजेक्टिव का ही यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ अभी हमने डिस्कस किया कि इनके साथ हमेशा ही सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है। इसके अलावा आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि अगर हमारे पास हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर है तो जो आपका प्रोनाउन होगा या जो आपका एडजेक्टिव होगा वो भी सिंगुलर ही होना चाहिए। मतलब जब हमने यहाँ पर यूज़ किया है इज़ का, तो यहाँ पर देयर नहीं, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हिज एग्जाम। उसी तरह से अगर हम बात करें नेक्स्ट सेंटेंस की, each of the students is preparing for their exam, तो इस सेंटेंस में हमारे पास ये जो ईच है वो है प्रोनाउन। प्रोनाउन इसलिए क्योंकि इसके बाद दिया गया है ऑफ। साथ ही साथ हेल्पिंग वर्ब तो सिंगुलर है, बट यहाँ पर जो हमारे पास प्रोनाउन या एडजेक्टिव दिया गया होगा वो भी सिंगुलर होना चाहिए। तो यहाँ देयर नहीं, यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा हिज। उसी तरह से हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल हो जाएगा my parents are arriving tomorrow and every of them will be on a different plane. तो हमारे पास एरर होगा इस पोर्शन में क्योंकि यहाँ पर एवरी का यूज़ नहीं किया जाएगा, यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ईच। क्यों? क्योंकि जैसे कि अभी अभी हमने डिस्कस किया है कि दो के लिए यूज़ किया जाता है ईच का, ना कि एवरी का। तो यहाँ पर पेरेंट्स की बात हो रही है जो कि दो ही होते हैं, तो आपके पास आंसर हो जाएगा ईच। नेक्स्ट है each of हस us has a pen. तो यहाँ पर ये जो हमारे पास ईच है ये ईच काम कर रहा है प्रोनाउन का, और ये जो सेंटेंस है हमारे पास बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब भी दी गई है सिंगुलर। उसी तरह से अगर नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात की जाए, हमारे पास दिया गया है every of us has a pen. तो देखिए यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब तो बिल्कुल करेक्ट है, बट एवरी का यूज़ कभी भी प्रोनाउन की तरह नहीं किया जाता है और यहाँ ऑफ दिया गया है। तो जब ये ऑफ दिया गया है it means यहाँ पे प्रोनाउन होना चाहिए था, ना कि एडजेक्टिव। तो यहाँ पर एवरी नहीं, यहाँ आंसर हो जाएगा आपके पास ईच। नेक्स्ट है हमारे पास every one of us has a pen. तो यहाँ पर आपके पास हैज़ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब बिल्कुल करेक्ट है। तो ध्यान रखिएगा, वैसे तो हम लोग ईच का यूज़ करते हैं जब भी बात की जा रही हो प्रोनाउन की, बट अगर एवरी का यूज़ किया ही जाएगा तो आप हमेशा उसके साथ वन का यूज़ करेंगे। एवरी वन बोला जा सकता है लेकिन एवरी ऑफ नहीं बोला जा सकता। तो every one of us has a pen, तो ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है।
वहीं अगर बात की जाए नेक्स्ट सेंटेंस की, we have three windows, every has a great view. तो यहाँ पर थ्री विंडोज़ की बात की जा रही है, मतलब इंडिविजुअली हर एक विंडो की बात की जा रही है, तो यहाँ एवरी का नहीं, यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके पास ईच। नेक्स्ट एग्जाम्पल है Sumit has two sons and every one of them is brilliant in studies. Again जब यहाँ टू की बात की जा रही है तो एवरी हमारे पास इनकरेक्ट हो जाएगा और करेक्ट आंसर होगा ईच। नेक्स्ट सेंटेंस है he is using different pens every time. अब यहाँ डिफरेंट पेन्स की बात की जा रही है, मतलब इंडिविजुअल की बात की जा रही है, तो यहाँ एवरी का नहीं, यहाँ आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा ईच टाइम। उसी तरह से लास्ट एग्जाम्पल है he is using the same pen each time. तो यहाँ पर आपके पास पूरे ग्रुप की बात हो रही है, तो ईच का नहीं, यहाँ आपके पास आंसर हो जाएगा every. He is using the same pen every time. Next अब हम डिस्कस कर लेते हैं कुछ, अ, इंपॉर्टेंट ईडियम्स एंड फ्रेजेस जो कि ना सिर्फ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है बल्कि आपके, अ, डे टू डे लाइफ में भी बहुत हेल्प करेंगी। फर्स्ट है आपके पास लिखने में गलती। तो लिखने में गलती के लिए आप यूज़ कर सकते हैं a slip of the pen. जैसे कि हम लोग कई बार बोलते हैं कि हमने बाय मिस्टेक लिख दिया, तो उसके लिए आप लोग बोल सकते हैं a slip of the pen. Next है हमारे पास सेम बोलने में गलती। तो बोलने के लिए आप यूज़ करेंगे a slip of the tongue. लिखने के लिए हो गया पेन एंड बोलने के लिए हो गया टंग। नेक्स्ट हो जाएगा आपके पास विद्वान आदमी। देखा जाए तो नॉर्मली हम लोग बोलते हैं वाइज मैन, तो वाइज मैन की जगह आप लोग बोल सकते हैं अ मैन ऑफ लेटर्स। तो आप इस ईडियम का यूज़ कर सकते हैं जब भी आपने किसी को बोलना हो विद्वान आदमी, वाइज मैन की जगह बोला a man of letters. Next है बहुत आसान कार्य, तो इसके लिए बोला जा सकता है अ पीस ऑफ केक। कई बार हम बोलते हैं वेरी इजी टास्क, तो इससे अच्छा है कि हम यूज़ करें अ पीस ऑफ केक का। नेक्स्ट है हमारे पास किसी रहस्य को लापरवाही से या गलती से प्रकट करना, तो उसके लिए हम ईडियम यूज़ करते हैं let the cat out of the bag. जब भी हम गलती से कोई बात बोल देते हैं किसी के सामने तो उसके लिए यूज़ किया जा सकता है let the cat out of the bag. That's all for today's video. If you like our video, do like, share and subscribe our channel. Thank you once again.